मनीषा रानी ने अपनी फेयरवेल स्पीच तैयार कर ली है, लेकिन इस स्पीच में उसने जिस तरीके से अपने सभी दोस्तों का जिक्र किया और ख़ासकर फुकरा का, उसको सुनकर फुकरा की आंखें भी भर आईं। दोनों ने पहली बार खुलकर अपने रिश्ते पर बात की और बताया कि ये दोनों एक दूसरे के लिए क्या है, इनके लिए एक दूसरे के लिए क्या मतलब है और ये दोनों क्यों एक दूसरे के इतने करीब हैं। अब यहाँ पर मनीषा ने कहा कि जब मैं यहाँ आई तो मेरा पहले ही दिन कनेक्शन हो गया था फुकरा के साथ। मैं उसको पसंद करने लग गई थी। मुझे नहीं पता वो मेरा दोस्त है, छोटा भाई है, बड़ा भाई है, क्या है क्या नहीं। मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि अगर ये खाना ना खाए तो मेरे भी गले के नीचे खाना नहीं उतरता है। मुझे बस इतना पता है कि मैं जब भी इसको देखती हूँ और मुझे लगता है कि यार वाकई में ये मेरी केयर करता है। मैंने देखा है कि ये मेरे लिए घर वालों से भी लड़ जाता है। मैंने देखा है कि वो किस तरीके से मेरे लिए कितनी बार सोचता है और खड़े रहता है। वहीं फुकरा जो है मनीषा की सारी बात सुन रहे थे और उसके बाद वो भी मनीषा के लिए कहते हुए नजर आए कि जब से ये आई मैंने पहले ही दिन से इसे छोटी बहन मान लिया था। मैं जल्दी दोस्त नहीं बनाता, अगर बनाता हूँ तो मेरी एक ही कंडीशन रहती है कि उसका दिल साफ होना चाहिए और मैंने देखा है मनीषा का दिल बहुत ही ज़्यादा साफ है। मुझे नहीं पता, लेकिन बस जब ये रोती है तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, फिर मैं ये नहीं देखता कि सामने कौन है और मैं लड़ पड़ता हूँ, मुझे इसके आंसू नहीं देखे जाते हैं। तो ये बात दोनों एक दूसरे के लिए कहते नजर आए हैं। यहाँ तक कि मनीषा ये भी बोलती नजर आई, मुझे नहीं पता ये बाहर मिलेगा या नहीं, हालांकि मुझे ये बात बोलनी नहीं चाहिए, पर पता नहीं ये बाहर मुझे मिलेगा या नहीं, लेकिन मेरा हमेशा इसके लिए प्यार, रिश्ता, दोस्ती बरकरार रहेगी। तो कहीं ना कहीं मनीषा को ये लगने लगा है कि इस हफ्ते वो जा सकती है और इसीलिए इस तरीके की स्पीच वो फुकरा के लिए देती हुई नजर आई। आप इस पर क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय ज़रूर लिखें, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।